अक्बर बीर्बल की कहानी सबसे बड़ा मन्हूज कौन? एक बार की बात है, बादशाह अक्बर बिस्तर से ही अपने सेवकों को पानी लाने का आदेश दे रहे थे. उसी समय बादशाह के कमरे के पास से कूरा साफ करने वाला सेवक गुजर रहा था. उसने जब देखा कि अक्बर को प्यास लगी है, लेकिन उनके आसपास कोई सेवक नहीं है, तो वो खुद ही बादशाह के लिए पानी ले गया. उस कूरा उठाने वाले सेवक को पानी लिए अपने कमरे में खड़ा देखकर अक्बर चौक गए. लेकिन उन्हें प्यास बहुत लगी थी. ऐसे में बिना ज्यादा सोचे समझे अक्बर ने उसका लाया हुआ गिलास पकड़ा और पानी पी लिया. उसी वक्त अक्बर के कुछ खास कार्य करता उनके कमरे में पहुँचे. उन्होंने कोड़ा उठाने वाले सेवक को वहां देखते ही उसे कमरे से तुरंट बाहर जाने के लिए कहा. फिर उन्होंने कुछ देर बादशा से बात की और वो भी उनके कमरे से चले गए. तभी कुछ देर बाद बाद बादशाह अकबर का पेट खराब होने लगा जैसे जैसे दिन धलता गया, उनकी तबियत और बिगड गई बादशाह की ऐसी हालत देखकर बड़े सिब्रा हकीम बुलवाया गया लेकिन दवाई लेने के बाद भी उनकी तबियत में कोई सुधार नजर नहीं आ रहा था तभी राजवैध्य ने बादशाह को जोतिश बुलवाने का सुझाव देते हुए कहा बादशाह लगता है आप पर मनहूस इनसान का साया पड़ गया है राजवैध्य की बात का मान रखते हुए अकबर ने जोतिश को बुलाने का आदेश दिया तभी अकबर के मन में हुआ किसी मनहूस की परचाई तो मुझ पर पड़ी नहीं बस कूरा साफ करने वाले का लाया हुआ पानी मैंने पिया था यह सोचते ही उन्होंने उस कच्रा साफ करने वाले करमचारी को सजाए मौत सुना दी बादशा का आदेश मिलते ही सिपाहियों ने उस नौकर को जेल में डाल दिया कुछ देर बाद बादशा के इस आदेश के बारे में बीरबल को पता चला वो तुरंद उस कर्मचारी के पास पहुँचे और कहा कि तुम चिंता मत करना, मैं किसी न किसी तरकीप से तुम्हें बचा ही लूँगा इतना कहकर बीरबल तुरंद बादशाह अकबर के पास पहुँच गए डॉट बीरबल ने बादशाह से पूछा आपको क्या हुआ है? कैसे इतना बीमार पढ़ गए? जवाब में अकबर बोले बीरबल एक मनहूस इनसान की चाया मुझ पर पढ़ गई और मैं बीमार हो गया बादशाह का जवाब सुनते ही बीरबल उनहीं के सामने हंसने लगे यह देखकर अकबर को बहुत खराब लगा उन्होंने कहा बीरबल तुम मेरी बीमारी का मजाक उड़ा रहा हो बीरबल ने कहा नहीं नहीं बादशाह मुझे तो बस इतना कहना है कि अगर मैं आपके सामने उस कूड़ा उठाने वाले कर्मचारी से भी बड़ा मनहूस इनसान ले आओं तो क्या आप नौकर की सजा माफ कर दोगे अकबर ने पूछा उससे भी बड़ा मनहूस कोई हो सकता है क्या चलो तुम किसी बड़े मनहूस को ले आते हो तो मैं उस व्यक्ति को मुक्त कर दूँगा कभी तपाक से बीरबल बोल पड़े की महाराज उससे बड़े मनहूस आप स्वयम ही है उस मामूली नौकर ने तो बस आपकी प्यास बुझाने के लिए आपको पानी दिया लेकिन आपको लग रहा है कि उसके कारण आपकी तबियत खराब हो गई है उस बेचारे नौकर का तो सोचिये जरा वो तो आपको पानी पिलाने की वज़ह से जेल में पहुँच गया सुभा सुभा आपको देखने की वज़ह से उसका दिन तो छोड़िये पूरा जीवन बरबाद हो गया अब कुछ देर आगे बीरबल बोले अब आप खुद को मौत की सजा मत देना क्योंकि आप हम सभी के बादशाह हैं और हमें जान से भी ज्यादा प्यारे हैं बीरबल की ऐसी बुद्धिंता वाली बातें सुनकर बीमार अकबर जोर से हंस पड़े उन्होंने तुरंथी सिपाहियों को कुडाक्चरा उठाने वाले उस नौकर को जेल से रिहा करने का आदेश दिया साथ ही साथ उसकी मौत की सजाभी माफ कर दी, कहानी से सीख किसी की भी बातों पर आकर फैसला नहीं लेना चाहिए और अंधविश्वासी तो बिलकुल भी नहीं होना चाहिए